सलावं आलेकुम वीवर्स वीवर्स आज हम मौझूद हैं अरूबा इम्राइटरी सेंटर के उपर जहां पर मशीन और हैंडवर का काम होता है और ये शौप नंबर है 12 भी इशरित प्लाजा मार्केट में तो आईए वीवर्स पहले आपको एक अवर लुक देते हैं दुकान का तो वीवर्स यहां पर इम्रान भाई होते हैं जो के हमारे बहुत अच्छे दोस्त भी हैं तो चलिए इनसे बाच्चित करते हैं और पूछते हैं आजकल क्या आखले हैं काम के आस्सलाम अलेकुम इम्राण भई इम्रान भाई आए किया बना रहे हैं अच्छा ये लाइने वागाँ डल दीए लाइने बन रही है तो इसके जो है शंत्र में शड़ी बनती है कि यह कस्टमर अपने पास से लेकर रहा है और फ्रेंट पर भी इसी छे कर लिए तो इम्रान भाई थोड़ा सा मशीन से बना के दिखाएं ताके किस तरीके से काम होता है हमारे वीवर्स देखेंगे कि अपने पास से लेकर रहा है हमारे वीवर्स देखेंगे तो वीवर्स आपने देखा यह किस तरीके से काम होता है और आपको और भी दुकान पर दिखाते हैं कि क्या क्या चीजे तैयार होती है जी भाई तो वीवर्स यह हैंड वर्क में एक चोली बनी वी है जिसको कच्चे का काम भी कहते हैं और इसके अंदर कोरा दपका और रेशम की इसके अंदर लोंग गिरा और पिपल गिरा भी सिली वी है तो आपको इसको करीब से दिखाते हैं और दिखाईएगा आपके पास क्या क्या वराइटी है यह भी टोटल हैंड वर्क है यह भी कंप्लेट हैंड वर्क है जिसके अंदर फ्रेंच नौट्स और कोरे दपके का काम हुआवा है इसको भी आपको करीब से दिखाते हैं और दिखाईएगा आप इसने कुछ वराइटी यह भी हैंड वर्क में हैंड वर्क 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 है करीब से वीवर्ज हमारे चैनल अंसारी फेशन टीवी को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और बेल आइकोन को भी प्रेस कर लें ताके हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके यह मशीन इमराइटी है मुष्राइं से पारी माजों में है रेशन है वीवर्ज यह जो श्यर्ट बनी हुई है यह मशीन और हैंड़् वर्क मिक्स इसके नदर रेशन और जरी का काम हब आवाए और इसके अंदर पाछ रूराह धिखे की टचिंग है और नलकी वगेरा इसके अंदर पल्मोती वगेरा इस्तिमाल किया गया है इसके मशीन वर्ट में निरोर के साथ अबनाई दिया है निरोर के झाद वर्ट गे रिशिया है तो वीवर्ज यह जो चोली आस्तिन है यह मशीन वर्क और हैंड वर्क मिक्स में बनी वी है आपको दिखाते हैं अच्छा आस्तिनों में इसके मिनर वर्क का काम हुआ है मिनर वर्क का काम हुआ है अच्छा लुक आहें चोली का तो वीवर्ज आपने देखा बहुत ही जबर्दस काम बनावा है और और क्या आप दिखाएंगे मशीन के काम में श्फीर का में मिक्स में बनावाएं तो वीवर्ज यह जो पीस है यह मशीन इम्रीटरी का पीस है और इसमें एपलिक का काम हुआ वाये और इसमें जरी और धागो का इस्तिमाल किये गये है भेvकल की हाथ की भी टचिंग है जिसे सिक्वेंस का चंड जो इसमें डलावा है जो नकस वागहरा लगे वे या हाद से लगे में वीवर्ज हमारे चेनल अंसारी फेशन टीवी को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और बेल आइकोन को भी प्रेस कर लें ताके हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक पहुँच सके वीडियो का काम है वीडियो के साथ है तो वीवर्ज ये जो शेट है ये मशीन इमराइडरी की शेट है और मिनर वर्ग का काम है इसके अंदर रेशम जरी और मिनर का इस्तिमाल किया गया है और इसके उपर हैंड टेचिंग नहीं है ये टोटल मशीन वर्ग है ये टोटल मशीन का है कि यह भी मशीन और हैंड और निक्स में बनावाई कि जली के साथ रेशम बरके और कि इसमें करदानी की सिक्मेंट्स क्रिस्टल्स तो वीवर्ज ये भी जो पीस है ये भी मशीन और हैंड मिक्स इमराइडरी हुई भी है और इसके अंदर जरी और रेशम के इस्तिमाल किया गया है और इसके अंदर कोरा दपका और नक्षी का भी इस्तिमाल किया गया है ये मिक्स काम है मशीन और हैंड वरक का इसमें जो प्रदाने की और सितारे की डाली हैं आपको करीब से दिखाते हैं वीवर्ज हमारे चैनल अंसारी फेशन टीवी को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और बेल आइकोन को भी प्रेस कर लें ताके हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक पहुच सके ये भी हैंडवर्क में ये काफी हेवी काम लग रहा है हैंडवर्क के साथ बना वें लोड का काम है इसमें दपके का कुछा लोड सिना वह हैं रेशम के रिंग के इच्छा बना वह हैं तो वीवर्स ये देखा ये एक शेट बनी वे हैंडवर्क की इसके अंदर कोरा दपका और रेशम भी इस्तिमाल किया गया है और ये टोटल हैंडवर्क की शेट है आपको एक नदर ओर दिखाते हैं करीब से वीवर्स हमारे चैनल अंसारी फेशन टीवी को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और बेल आइकोन को भी प्रेस कर दें ताके हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक पहुँच सके और इंशाला हम आपको किसी दूसरी दुकान का विजिट कराएंगे जहां पे औ और मजीद वराइटी हम आपको दिखाएंगे शुक्रिया